अभी गाइस मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से आप लोग अपनी instagram account को काफ़ी आसानी से डिलीट कर सकते हो यानी रिमूव कर सकते हो। काफ़ी लोग जानना चाहते हैं आखिर instagram account को किस तरह से रिमूव किया जाए, किस तरह से डिलीट करना है। ओके, आज की इस वीडियो में आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूँ किस तरह से आप लोग आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से instagram account को रिमूव कर सकते हो यानी डिलीट कर सकते हो। तो फिर चलिए गाइस अभी वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो गाइस, मेरा नाम है सुमन, Suman Technology YouTube channel में आप लोगों को वेलकम करता हूँ, सभी लोगों को स्वागत करता हूँ गाइस आज की इस न्यू वीडियो पे। जैसे कि गाइस आप लोगों को मैं पहले बता चुका हूँ, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप लोग किस तरह से आप अपनी instagram account को किस तरह से रिमूव कर सकते हो। जैसे कि गाइस मैं आपको पहले बता चुका हूँ आप लोग किस तरह से अपनी फ़ोन की मदद से instagram account को रिमूव करेंगे यानी डिलीट करेंगे। आज की इस वीडियो में वही प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो फिर चलिए गाइस मैं अपनी फ़ोन की स्क्रीन पे जाता हूँ और उसी जगह पे जाके आप लोगों को फुल प्रोसेस में बताऊंगा। तो फिर चलिए गाइस फ़ोन की स्क्रीन पे जाते हैं।
गाइस देख पा रहे फाइनली मैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुका हूँ और अपनी instagram account को ओपन कर लिया हूँ। आप लोग भी अपनी मोबाइल फ़ोन के ऊपर instagram account को ओपन कर लीजिएगा अकाउंट को डिलीट करने के लिए। उसके बाद गाइस नीचे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, यानी आपका जो भी instagram account का लोगो होंगे नीचे सबसे लास्ट में कोने में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, तो सिंपली आपको लोगो में क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का कुछ ऑप्शन आएंगे आपके सामने। उसके बाद गाइस अकाउंट डिलीट करने के लिए ऊपर आप देख पा रहे होंगे थ्री डॉट का एक आइकन है। ओके, थ्री डॉट दिख रहा है, तो सिंपली आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का ऑप्शन आएंगे। उसके बाद सेटिंग में क्लिक करना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएंगे, आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद आपको हेल्प में क्लिक करना है। हेल्प में क्लिक करने के बाद हेल्प सेंटर में आपको क्लिक करना है। हेल्प सेंटर में क्लिक करने के बाद थोड़ा लोडिंग होगा। उसके बाद इस तरह का ऑप्शन आएंगे। उसके बाद गाइस आपको ऊपर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे थ्री डॉट का, तो सिंपली इसमें फिर से क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा लोडिंग होंगे। उसके बाद इस तरह का ऑप्शन आएंगे। उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ से गाइस आपको मैनेज योर अकाउंट में क्लिक कर देना है। चलिए क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद इस तरह का ऑप्शन आएंगे। यहाँ से गाइस डिलीट योर अकाउंट को आपको सेलेक्ट करना है। चलिए क्लिक करते हैं इसमें डिलीट योर अकाउंट में। जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर लिखा गया delete your account, when you delete your account your profile photo video comment like and follower will be permanently removed. यानी गाइस ये कहना चाहते हैं अगर आप रिमूव करना चाहते हो अपनी अकाउंट को तो comment, follower, photo, video, like वगैरह सब कुछ रिमूव हो जाएगा। ओके गाइस, तो हमें गाइस परमानेंटली रिमूव करना है तो कैसे करना है, नीचे देख सकते हो तीन ऑप्शन देखने के लिए मिल गया। How do I temporarily disable my Instagram account. अगर गाइस इसमें क्लिक करके आप डिसेबल करेंगे तो आपका अकाउंट जो होगा कुछ ही टाइम के लिए डिसेबल हो जाएगा। ओके, उसके बाद फिर से एक्टिव हो जाएगा आपका अकाउंट। तो उसके बाद और एक ऑप्शन देखने के लिए नीचे मिल गया, जैसे कि देख सकते हो how do I delete my Instagram account. उसके बाद नीचे और एक ऑप्शन है how do I access और review my data on Instagram. Okay, तो इस तरह का तीन ऑप्शन है। तो हमें परमानेंटली अकाउंट डिलीट करना है तो how do I delete my Instagram account में क्लिक करेंगे। चलिए क्लिक करते हैं।
जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर काफ़ी सारे मैसेजेस होंगे, कम्युनिटी गाइडलाइन की जो भी जानकारियाँ होंगी यहाँ पर दिया गया है, आपको रीड कर लेना है इन सब मैसेज को। ओके, उसके बाद गाइस थोड़ा स्क्रॉल करके आपको देख लेना है गाइस इन सब जानकारी को। ओके, उसके बाद गाइस यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए आपको मिल जाएंगे डिलीट योर अकाउंट पेज। तो simply delete your account page में आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर डिलीट योर अकाउंट लिखा गया, ऊपर थोड़ा मैसेज है, आप थोड़ा रीड कर लीजिएगा। उसके बाद देख सकते हो नीचे एक बॉक्स जैसा देखने के लिए मिल गया, सिंपली आपको इसमें क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिया गया है, आपको इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना पड़ेगा, रीजन सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद गाइस आपको डिलीट करना है अकाउंट। तो चलिए मैं कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ इधर से। तो मैं अकाउंट की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर एक पासवर्ड एंटर करना है। पासवर्ड क्या देना मैं बता देना चाहता हूँ। आपका जो भी instagram account का जो भी पासवर्ड है वो यहाँ पर एंटर करना है। यानी आप अगर कॉल नंबर की मदद से instagram account को ओपन किया तो ऐसे में आपका वो वाला पासवर्ड यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। और अगर आपने फेसबुक अकाउंट की मदद से गाइस instagram account को ओपन किया तब गाइस आपको यहाँ पर फेसबुक पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। तो चलिए मैं अपना फेसबुक पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। तो मैं अपना फेसबुक पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर दिया हूँ। और एंटर करने से पहले गाइस आपको इन सब बातों को थोड़ा ध्यान रख के रीड कर लेना। यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी कुछ लिखा गया है, ठीक है गाइस। उसके बाद डिलीट करने के लिए नीचे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल गया डिलीट, तो सिंपली आपको डिलीट में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर लिखा गया are you sure you want to delete your account. तो गाइस हाँ, हम परमानेंटली डिलीट करना चाहेंगे, तो आपको सिंपली ओके पे क्लिक करना है। अगर आपको कैंसिल करना है तो आप कैंसिल कर सकते हो, बट गाइस मैं यहाँ से परमानेंटली अपनी अकाउंट को डिलीट करना नहीं चाहता हूँ, इसलिए कैंसिल करूँगा। बट गाइस आपको ऐसा नहीं करना है, आप अगर डिलीट करना चाहते हो तो ओके में क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। ओके गाइस, अगर आप लोग इस तरह से अपनी अकाउंट को डिलीट कर देते हो, उसके बाद फिर से आप अगर मोबाइल नंबर पासवर्ड की मदद से लॉगिन करते हो instagram account पे, तो आपको एक छोटा सा मैसेज देखने के लिए मिलेंगे। वहाँ पर लिखा जाएगा, बताया जाएगा आपका अकाउंट क्या आप रीओपन करना चाहते हो दोबारा, अगर करना चाहते हो तो कर सकते हो, नहीं तो गाइस तीस दिन के बाद या फिर दस दिन के बाद आपका जो अकाउंट होंगे ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा। ओके गाइस, अगर गाइस यहाँ से आप ओके करके रिमूव कर देंगे, ऐसा नहीं गाइस तुरंत ही रिमूव हो जाएगा, इसके लिए कुछ टाइम लेता है, थर्टी डे का टाइम लेता है, उसके बाद गाइस रिमूव हो जाता है आपका अकाउंट। अगर गाइस आप थर्टी डे के अंदर अपनी अकाउंट को रिकवरी करना चाहते हो तो ऐसे में अपनी पासपोर्ट मोबाइल नंबर की मदद से लॉगिन करेंगे तो आपका अकाउंट रीएक्टिव हो जाएगा दोबारा, ठीक है। अगर आपको रिमूव करना ही है अकाउंट को तो यहाँ से रिमूव करने के बाद आपको दोबारा लॉगिन करने की कोई ज़रूरत नहीं है instagram account पे। ओके, लॉगिन नहीं करेंगे, थर्टी डे के बाद लॉगिन करेंगे तो आपका जो अकाउंट होंगे ऐसे में लॉगिन नहीं हो पाएगा, परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो गाइस चलिए मैं कैंसिल कर देता हूँ यहाँ से।
तो कैसा लगा गाइस आज का वीडियो? मैं उम्मीद करता हूँ गाइस वीडियो में जो जानकारी दिया हूँ आपको पसंद नहीं होंगे। गाइस अगर वीडियो पसंद आए होंगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें, क्योंकि गाइस इसी तरह का हेल्पफुल कंटेंट जानकारी आप लोगों के लिए लाते रहता है। ऐसे में सब्सक्राइब करेंगे तो आप लोगों को आने वाले समय में और भी काफ़ी कुछ जानकारी चैनल के ऊपर देखने के लिए मिलेंगे। तो गाइस अभी के लिए दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूँ आप लोगों के साथ में फिर से किसी और एक न्यू दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक के लिए गाइस गुड बाय।